सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल गुरुजी चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट टेक्नलोजी वीडियोज सबसे पहले देखने के लिए नमस्कार दुस्तों मैं गौरव आपका बहुत स्वाधत करता हूँ टेक्टॉक्स की एक और फ्रेश पिसोड में और लेके आएँ आपके लिए बहुत ही कमाल की टेक्नियूज तो चलिए शुरू करते हैं उससों बात करते हैं सबसे पहले अभी पुराने पोल को लेकिने सवाल यह था कि रिप्रेंडिट फोन के बारे आपका क्या कहना है तो आप इसों बोला है 66 परसेंट ने कि बाचे को बस सही चीज मिलिया है हमको सही कीमत के साथ पर तो रिप्रेंडिंग को भी फरक पड़त पर इसों बारे आपको एक मोबाइल फोन मिले तो उसमें जूम करके आप अगर चांद तक की फोटो देख पाएं तो आप उस चांद की फोटो को कितनी बार क्लिक करेंगे और कब-कब क्लिक करेंगे ऐसे सोचा बसमन में ख्याल आया पोल के लिए बताना जुरूर लेकित अब क्या सोचते इसके बारे में ऊपर पोल करते हुए नीचे कोमेंट लिखते हुए और आज तो मतलब बस दो दो उंटे लगा दो और पूरी ताकत से बस दबा डालो सीध किदिया कमिंग सून तो और मेरे लिए मतलब एक स्पेशल दोस्तों पैकेज जो है वो बस आपके लिए मौका है भी खोलने का बहुत ही स्पेशल आने वाली यह बहुत ही जल्दी इसी फानेक्स्टू सीरीज से जुड़ी हुई तो बने रहो और मजा उठानो उस वीडियो होगा थोड़ा डिफरेंट सा होगा यहां अगला अप्डेट इंगल के आता है उबर कनेक्ट को लेके और इंडिया में दोस्तों यहां पे इस सर्विस को उबर ने लाउंच कर दिया है जहां पर दोस्तों यह फिलहाल अभी परसंट तो परसंट पैकेज जिनुरी के लिए अभी अभी अविलेबल है तो भी दिखते एक्जाक्ली कि यह पूरे देश बर में कैसे फैलेगा फिरहाल तो जैपुर गुरगाउं और एक और किसे शेहर में काम कर रहा है आगला उस तो अप्डेट इंगल के आता है यहां पर हमारे पास में फूलने वाली ई-बाइक को यहां जो जापनीस टेकलोंजी रहा है वो डिफिनिटली बहुत इर्वांस पूरी जादी है जहां पर दोस्तों यह एक इंफलेटेबल ए-bाइक को हिया लाँच किया है मतला लाँच है जो एसा यह एक सिस्टम निकल गाए आप जो हावा बन लो इसके बैठ के निकल जाओ और जब बन करें तो भावा निकाल के समेट के और यह आपने बैक पैक में डाल लो खाफर इंटरस्टिन दुस्तों दिखने में लग रहा है ऐसे यह सिस्टम आपके पास में अगर ऐसे कोई गाड़ी सी हो तो क्या उसको यूज़ करोगे क्या मुझे नीचे कोमेंट करके ज़रूर बताना अगला उस अपडेट निकल के आता है यहां पे मारे पास में वावे की तरफ से और बात दोस्तों हो रही है वावे के क्रीन 1000 वाले प्रशेसर को लेके और ऐसे में दोस्तों मालूम यह चलता है कि यह इसी साल लाउंच होने वाला है और यहां पर दोस्तों है वो है 5 ननो मीटर्स पे बेज़ खाफी इंटरस्टिंग दोस्तों होगा इसके बारे में जानने को अभी ऐसे में मेरे खाल से जो अपकमिंग वावे का मेट सीरीज वाला फोन होगा वह अब साथ में लेके आएगा इसी करीन 1000 सीरीज वाले प्रशेसर को आगला अगला उपडेट निकल के आता है हमारे बास में रियल्मी के तरफ से नाम में यह रियल्मी जो है वो 25 तारिक को दो 25 माई को लाँच करने वाला है आठ नए प्रोड़क्स मतलब यहां पर खेर यह लाँच इंडिया में नहीं है इंडिया में भी होगा अभी दिखते रियल पावर बैंक या इयरबड्स बगर है या वाइल फोन मतलब अलग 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 दोस्तो आठ प्रोड़क्ट्स रियल भी लाँच करने माला है अब दिखते एक्जैक्ली कि वो जो आठ प्रोड़क्स है वो कौन से होते हैं और किस कीमत पे लाँच होते है और इंडिया में र बहुत पावर दुस्तो होता है कि कमपनीज के जो होते हैं पोस्त वो निखल जाते हैं दूसरे ब्रैंड से और अकसर आइफोन से होते हैं ब्कॉज एंड्रोइड वाले पकड़ में आते हैं आइफोन से पोस्त करते हुए लेकिन यहां प दूस्तो इस बार शामी के जो वो बहुत भेतरीन सा है, OnePlus को भी शायद मैं एक्स्क्रूड कर सकता हूँ, या इन जनरल दूस्ता है, ऐसे मतलब, चलो सब की बात कर लेते हैं, आपको क्या लगता है कि दूस्तों, जो कंपनी के लोग हैं, क्या ये दुसरिंआ का फोन यूज नहीं करते होँगे, और क्या ये जयातर आईफोन यूज नहीं करते होंगे, मतलब, आपके मन में क्या वीचार लगते हैं, मुझे नीचे कोमेंट करते हैं, जरूब उताईगि, मतलब वो हो सकता है ना कोई company में कोई अच्छी position पे हो और phone जो हो वो हाथ पे iPhone ही हो मन में बताओ क्या बुदबुदे निकल रहे आपके नीचे comment करते हुए अगला उस update निकल का आता है यहाँ पे हमारे पास में PUBG Mobile Lite के अपडेट को लेके जहाँ पे पेलोड मोड आ गया है इसके लावा दोस्तों यहाँ पे कुछ-कुछ map में changes किये गए हैं और कुछ combat improvements में भी किये गए हैं तो अगर आप PUBG Mobile Lite खेलते हैं तो आप ऐसे में इन सभी features का फिलाल अभी मज़ा उठा पाएंगे अगली खबर निकल के आती है हमारे पास में Huawei के Free Buds 3 को लेके इंडिया में दोस्तों इनको लाँच कर दिया गया है जहाँ पे active noise cancellation मिलता है जो एक बहुत ही अच्छी बात है और जो कीमत दोस्तों है वो है 12,990 रुपे मैंन के अन्बॉक्सिंग अपके अलडी लेके आज चुका हूँ गोल से डिबिया में आते हैं काफी interesting से दिखते हैं और ऐसे में भी इंडिया भी खेल लाँच होई चुके हैं अगला update निकलता है दोस्तों यहां पे बैटरी भी 5000 mH किये तो अभी ऐसे में दिखते हैं एक्जाक्ली की Redmi 9 का बाता है Redmi Note 9 का बाता है और क्या कुछ Xiaomi भीया नया पकाता है अपनी तरफ से समान नार्जों को टकर देने के लिए और अब यह जो 10,000 के नीचे और 10 के आसपास को जो फोन्स हैं यह Redmi की तरफ से कब तक लाँच हो पाता है अगला अपडेट दोस्तों निगल के आता है हमारे पास में Samsung Galaxy Fold Lite को लेके मतलब यह दोस्तों जो है यह हो सकता है शायद Samsung के तरफ से आनवाला सबसे कम कीमत का folding phone होगा जोगी शायद जल्दी आ सकता है जहाँ पे Galaxy Fold 2 जो है वो तो होगा एक प्रॉपर flagship phone लेकि दोस्तों यह Fold Lite भी होगा जहाँ पे अब शायद specifications इतनी अच्छी नहीं होगी यह जो भी होगा लेकि दोस्तों यह folding smartphone होगा जिसको Samsung जल्दी ही लाँच कर सकता है इसा वालूम चला है हमको एक रिपोर्ट से अभी देते हैं exactly कि इसकी कीमत क्या होती है लेकिर आप सोचो अगर 87-90 था कि एक folding phone मिल जाए Samsung का बतला इसे Fold जैसा तो मतलब क्या कहना अगला update दूस्तों निकलता है यहाँ पे Motorola की तरफ से और Moto Edge जो प्लस जो है उसने Android 12 का update मिलेगा मतलब यहाँ बहुत backlash मिल रहा था Motorola की इन phones को update के जलते कि बहुत अपडेट तो इतने यह इतना वेगा phone लाँच के विल क्या फाइदा बगर है तो यहाँ बहुत तो यह company ने जो है वो बहुत अपर्म कर दिया है 12 भी मिलेगा तो यहाँ में दोस्तों यह इंटरस्टिंग बात है अभी ऐसे में किसी ने guarantee ली नहीं है बुरी दुनिया में कि भी हमारे phone में 12 मिलेगा आप सोचो आपकी phone में कहां तक गिंती जाने वाली है अगला update दोस्तों निकल के आता है अभी last Nokia के upcoming 9.3 PureView की तरफ से और यहाँ भी आप मालूम चलता है कि पहली बात तो यह है कि जो phone है वो 8 के video recording को support करेगा और इसके रहाँ दोस्तों यहाँ पे कुछ special Zeiss camera effect सोने वाले है मतलब Nokia जो है उस तो use करता है Carl Zeiss lenses को तो भी ऐसे में कुछ specialist phone में होगा वीडियो recording के मामले में कुछ special effects होंगे Zeiss effects में बात चल रही है अभी तितने exactly कि Nokia अपना true flagship phone जो 9.3 PureView है upcoming वो आकर कब तक launch कर पाता है दोस्तों बस फिला वीडियो में इतना ही देखने के लिए आपको बहुत भाँ धनेवाद मुझे उमीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा अगर आपका कोड़ सालों सुझाव हो तो आप DJ के मन करना मत भूलियेगा अगर आपने वीडियो को लाइक ए शेर महीं किया तो लाइक भी कर दिजिए शेर भी कर दिजिए और चैनल में सब्सक्राइब करना में भी को लिए मत भूलियेगा कि मैं आपके लिए रुजाना ऐसी वीडियोज लेके आता रहता हूं दूस फ्लावडे में इतना ही ज्याहिंद वन्दे मात्रम